नमस्कार, sanju ka kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी यमी सी gajar ki rabdi। इसे छोटे से लेकर बड़े बूढ़े तक लोग खा सकते हैं बहुत आसानी से। इसको बनाने के लिए ये हमने कुछ गाजर ले ली है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा गाजर को ले सकती हैं। उसे अच्छे से धुल लेना है। ये देखिए इस तरीके से, और ऊपर से जो गंदगी हो उसे हटा देना है चाकू की मदद से। और छोटे टुकड़ों में हमने कट कर लिया। इसके डंठल जो होते हैं थोड़े-थोड़े से हमने डंठल को हटाया और सारी गाजर को यूज में ले लिया है। और इसको हम बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के लिए ये हमने एक प्रेशर कुकर लिया है। कुकर में सारी गाजर को डालेंगे और इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करेंगे हम दूध में। अगर आपके पास दूध नहीं है, मावा है, तो आप पानी में हल्का सा पानी डाल दीजिए, उससे बॉईल कर सकती हैं। और आपके पास एक गिलास, डेढ़ गिलास, दो गिलास जितना दूध है उस हिसाब से आप दूध को ले लीजिए आप। और ये हमारा फुल क्रीम दूध है, थोड़ा एक गिलास से ज़्यादा। और ये हमारे पास कुछ खिलौने जो दिवाली में चीनी वाले खिलौने आते हैं ना, वो पड़े हुए थे, तो इससे हम बना रहे हैं। आप अपने हिसाब से चीनी से बनाइएगा जितना आपको मीठा पसंद है, क्योंकि गाजर जो है हल्की सी मीठी होती है, उसी को ध्यान में रखते हुए आप इसमें चीनी डालिएगा। और इसमें लगा देती हूँ ढक्कन। ढक्कन लगाने के बाद इसमें एक सीटी आने देंगे। पहले गैस के फ्लेम को तेज़ रखेंगे, उसके बाद थोड़ी देर स्लो करके इसे हम बॉईल करेंगे। और बॉईल जब हो जाती है तो हम उसे पीस कर अच्छी सी रबड़ी बनाएंगे। और ये बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है और इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। इसे पसंद सभी लोग करेंगे, ज़रूर एक बार सभी लोग ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन जाती है। और ये बॉईल होके तैयार हो गई है। ऐसा ये दूध फटा फटा सा लगता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, ये दूध फटा हुआ नहीं है। ये वो जो हमने चीनी के खिलौने डाले थे ना, उसकी वजह से हुआ है। शायद आप चीनी डाले ना हो। कुछ ड्राई फ्रूट हमने ले लिए हैं, इसमें बादाम, काजू, मखाना और किशमिश है। और ये कुछ पिस्ता है और ले लिया। और ये गाजर हमारी ठंडी हो चुकी। अब इन्हें हम पीस के तैयार कर लेंगे मिश्रण सबका। जो हमारे ड्राई फ्रूट पीसने वाले हैं उन्हें हम पीस के तैयार कर लेंगे, जो खड़े रखने वाले हैं वो हम खड़े रख लेंगे। और ये देखिए हमने किशमिश रख लिए खड़े, और पिस्ता अलग हमने पीस के तैयार कर लिया और बाकी के ड्राई फ्रूट हमने पीस के तैयार कर लिया। और ये हमने गाजर को उसी दूध में पीस के ले लिया है। इस तरीके से मिक्सर में कहीं एक आधे टुकड़े रह जाते हैं, तो अगर आप हटाना चाहें तो इन्हें हटा सकती हैं या चम्मच से इसे तोड़ सकती हैं। अब हम बनाएंगे इसकी रबड़ी। रबड़ी बनाने के लिए ये एक ले लेती हूँ पैन। पैन में हमने डाल दिए हैं दो चम्मच देसी घी, नाश्ते वाले चम्मच। और जब ये गर्म हो जाता है तो इसमें हम जो गाजर पीस के रखी थी उसी गाजर को इसमें ऐड करेंगे और धीरे-धीरे से हमें इसे पकाना स्टार्ट करेंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है, इसमें डाल देती हूँ।
चलाते हुए हमको अभी गैस के फ्लेम को बहुत ही स्लो रखना, स्लो हमेशा ही रखना है क्योंकि ये गाजर है, चिपकने लगेगी तो इसे हमें स्लो आंच पर ही पकाना पड़ेगा और ज़्यादा देर नहीं पकाना, जस्ट दस मिनट ही पकाते हैं और मेरी रबड़ी बनके तैयार हो जाएगी। देखिए डालते ही इसमें पकने लगी है और ये जो हमारे बर्तन में गाजर पिसा हुआ रखा था उसी में थोड़ा सा दूध डाल के इसमें डाल देंगे, मिला देंगे और मिलाते हुए कलछी की मदद से चलाते हुए हमें अच्छे से इसे पका लेना है जब तक रबड़ी नहीं बन जाती है। देखो बबल्स आने लगे हैं, बॉयल हो चुकी है। कुछ इलायची हमने ले ली है छोटी वाली और इन्हें दरदरा सा कूट लेंगे, इन्हें डाल देंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये पिस्ता भी हमने रख लिया हटा के अलग, इसको हम गार्निश में यूज करेंगे। और बाकी के ड्राई फ्रूट जो हमने पीस के रखे थे और जो हमारे खड़े साबुत थे उन्हें भी हम इसे ऐड कर देंगे। और इस समय ये जो गाजर हम पका रहे हैं ये बहुत छींटे आती हैं तो इसमें जलने का डर रहता है, तो इसे हम ढक के पकाएंगे। ये दरदरा कूट लिया है और देखिए इस तरीके से छींटे काफ़ी ज़्यादा आने लगती हैं तो गैस भी ख़राब हो जाता है, किचन भी सब गंदा हो जाता है, तो इस तरीके से बंद कर देना है। और बहुत ही स्लो आंच पर भी ये छींटे आ रही हैं, ये बंद करना बहुत ज़रूरी है। और ये डाल दिया हमने इलायची का पाउडर जो बना के तैयार किया था। मिलाते हुए ये टेस्टी सी हमारी खीर, सॉरी ये टेस्टी सी हमारी रबड़ी बनके तैयार हो गई है। अगर आपके पास मावा है तो उसे भी इसमें ऐड कर सकते तो और अच्छी हमारी जो रबड़ी है बनके तैयार होगी। और इसे मेहमान के आने पर या बच्चों का मन है या आपका मन है तुरंत आप इसे बनाकर सर्व कर सकती हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। और इसमें हम डाल देंगे पिस्ता जो हमने दरदरा सा कूट के रख लें, तो थोड़ा सा देखने में यमी अच्छी सी लगेगा, लुक इसका अच्छा आ जाएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। ये है आप सब लोगों के लिए पहले। और मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और फैमिली दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इस तरीके से आप गाजर का रबड़ी बनाएंगे,
सभी लोग खाना पसंद करेंगे। और वीडियो देखने के लिए thank you, धन्यवाद।